महाभारत में ज्ञान विज्ञान की अनेक घटनाएं, संबंध और रहस्य छिपे हैं। महाभारत का हर पात्र जीवित है, चाहे वह कौरव हो, पांडव हो, कर्ण और कृष्ण हो, या फिर धृष्टद्युम्न, शल्य, शिखंडी ये और कृपाचार्य। महाभारत केवल योद्धाओं की कथाओं तक ही सीमित नहीं है। महाभारत से जुड़े श्राप, वचन और आशीर्वाद में भी रहस्य छुपे हैं। दरअसल महाभारत की कहानी युद्ध के बाद खत्म नहीं हो जाती। दरअसल महाभारत की कहानी युद्ध के बाद शुरू होती है, जो आज भी जारी है। ऐसा माना जाता है कि वर्तमान युग महाभारत की देन है। हम आपको महाभारत से जुड़ी घटनाओं से जुड़े कुछ ऐतिहासिक स्थलों के बारे में बताएंगे, जिनके बारे में कहा जाता है कि आज भी इन घटनाओं के प्रमाण मिलते हैं। कुरुक्षेत्र पहला ऐतिहासिक घटना स्थल। सभी जानते हैं कि महाभारत का युद्ध कुरुक्षेत्र में हुआ था। कुरुक्षेत्र हरियाणा में स्थित है। कुरुक्षेत्र में भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण को महाभारत काल के कई अवशेष मिले हैं, जिनमें तीर और भाले प्रमुख हैं। कुरुक्षेत्र की धरती पर कई महान योद्धा वीरगति को प्राप्त हुए थे। कुरुक्षेत्र वह स्थान है जहां भगवान कृष्ण ने अर्जुन को उसका मोह भंग करने के लिए गीता का ज्ञान दिया था। कुरुक्षेत्र का प्राचीन कुआं आज भी देखा जा सकता है। माना जाता है कि इसी स्थान पर महाभारत युद्ध में कर्ण ने चक्रव्यूह बनाया था और छल से अभिमन्यु का वध किया था, जिससे उन्हें वीरगति प्राप्त हुई। दूसरा ऐतिहासिक घटना स्थल। शकुनी की नीति के तहत दुर्योधन ने पांडवों के रहने के लिए लाख का महल बनवाया था, जिसे बाद में लाक्षागृह कहा गया। यह लाख बहुत जल्दी आग को पकड़ लेता है। दुर्योधन ने पांडवों को मारने की साजिश रची। इस महल में रात के समय चुपचाप आग लगा दी जाती थी ताकि सोते हुए पांडव इसी महल में जलकर मर जाएं। लेकिन पांडवों के गुप्तचरों ने उन्हें इस योजना की जानकारी दी और वे रात में ही एक गुप्त सुरंग के रास्ते भाग निकले। यह सुरंग आज भी है, जो गाजियाबाद में हिडन नदी के किनारे खुलती है। बरनावा में आज भी लाख से बने महल के अवशेष मिले हैं। बरनावा नाम का यह स्थान मेरठ जिले में स्थित है। बरनावा बागपत जिले में स्थित एक तहसील है, जो मेरठ से 35 किलोमीटर और सरधना से 17 किलोमीटर दूर है। यहाँ महाभारत काल के लाक्षागृह अंकित हैं। इसके अवशेष आज भी यहाँ टीले के रूप में मौजूद हैं। लाक्षागृह को छोड़कर भटकते हुए पांडव वर्तमान नागालैंड पहुंचे थे। वहां भीम का विवाह राक्षस हिडिंबा से हुआ था, जिसके बाद उन्हें घटोत्कच नाम से एक पुत्र हुआ, जो भीम के समान बलवान था। वे मोहरे जिनसे भीम अपने पुत्र के साथ शतरंज खेलते थे, उन्हें आज भी नागालैंड के दीमापुर में देखा जा सकता है। गंधमादन पर्वत तीसरा ऐतिहासिक घटना स्थल, जहां भीम हनुमान जी की पूंछ नहीं उठा सके। यह प्रसंग तो सभी जानते होंगे कि पराक्रमी भीम हनुमान जी की पूंछ नहीं उठा सकते। कुछ विद्वानों का मानना है कि यह घटना गंधमादन पर्वत पर हुई थी। हिमालय के कैलाश पर्वत, दक्षिण में केदार पर्वत के उत्तर में स्थित गंधमादन पर्वत कुबेर के राज्य में था। सुमेरु पर्वत की चारों दिशाओं में स्थित गजदंत पर्वतों में से एक को उस काल में गंधमादन पर्वत कहा जाता था। आज यह क्षेत्र तिब्बत के क्षेत्र में है। इस क्षेत्र में दो मार्गों से पहुंचा जा सकता है। पहला, मानसरोवर से नेपाल से अरुणाचल के माध्यम से। संभवतः महाभारत काल में आज भी असम तीर्थ में अर्जुन की मुलाकात हनुमान जी से हुई थी। तब हनुमान जी भूटान या अरुणाचल होते हुए असम तीर्थ आए होंगे। हालांकि कुछ विद्वानों के अनुसार हनुमान चट्टी उत्तराखंड के जोशी मठ से करीब 25 किलोमीटर दूर है। यहाँ भीम और हनुमान जी का मिलन हुआ था और हनुमान जी ने भीम को महाभारत युद्ध में विजयी होने का आशीर्वाद दिया। चौथा ऐतिहासिक घटना स्थल भीम के पुत्र और घटोत्कच के पुत्र बर्बरीक के बारे में सभी जानते हैं कि वह केवल तीन बाण लेकर युद्ध भूमि में लड़ने जा रहा था, इसलिए भगवान कृष्ण ने ब्राह्मण के वेश में उनसे दान में उनका सिर मांग लिया। दान के बाद श्री कृष्ण ने बर्बरीक को कलयुग में उन्हीं के नाम से पूजे जाने का वरदान दिया। बर्बरीक ने भी श्री कृष्ण के सामने यह इच्छा प्रकट की कि वह इस युद्ध को देखना चाहता है। तब श्री कृष्ण ने उसकी इच्छा के अनुसार उस सिर को एक स्थान पर रख दिया। वह जिधर देखता सेना नष्ट हो जाती, इसलिए श्री कृष्ण ने अपना सिर दूर स्थान पर रख दिया। आज वह स्थान खाटू श्याम का स्थान कहलाता है। श्री कृष्ण के वरदान के रूप में उनकी श्याम रूप में पूजा की जाती है। परम धाम खाटू राजस्थान के सीकर जिले में स्थित है। खाटू का श्याम मंदिर बहुत प्राचीन है, लेकिन वर्तमान मंदिर की आधारशिला 1720 में रखी गई थी। इतिहासकार पंडित झबरामल शर्मा के अनुसार इस मंदिर को औरंगजेब की सेना ने सोलह में नष्ट कर दिया। पांचवा ऐतिहासिक घटना स्थल सिंधु घाटी के नगरों को नष्ट किया गया। महाभारत का युद्ध लगभग 5300 वर्ष पूर्व हुआ था। उस दौरान गुरु द्रोण के पुत्र अश्वत्थामा ने भगवान कृष्ण के मना करने के बावजूद ब्रह्मास्त्र का प्रयोग किया था। अश्वत्थामा ब्रह्मास्त्र का प्रयोग करना जानता था, लेकिन उसे लौटाना नहीं जानता था। उस अत्यंत तेजस्वी अग्नि को अपनी ओर आता देख अर्जुन भयभीत हो गया और उसने श्री कृष्ण से याचना की। श्री कृष्ण ने कहा, हे अर्जुन, तुम्हारे भय से व्याकुल होकर अश्वत्थामा ने यह ब्रह्मास्त्र तुम पर छोड़ दिया है। इस ब्रह्मास्त्र के कारण आपका जीवन गंभीर खतरे में है। इससे बचने के लिए आपको अपने ब्रह्मास्त्र का भी प्रयोग करना होगा, क्योंकि इसे किसी अन्य अस्त्र से नहीं रोका जा सकता है। कहा जाता है कि अश्वत्थामा ने ब्रह्मास्त्र छोड़ा तो जवाब में अर्जुन ने भी छोड़ दिया। अश्वत्थामा ने इसे पांडवों को नष्ट करने के लिए और अर्जुन ने अपने ब्रह्मास्त्र को नष्ट करने के लिए छोड़ दिया था। दोनों द्वारा छोड़े गए इस ब्रह्मास्त्र से लाखों लोगों की जान चली गई और सिंधु घाटी के नगर नष्ट हो गए। उस काल में लोग सिंधु और सरस्वती नदियों के निकट निवास करते थे।